हेलो दोस्तों, आपका न्यू STUDY ZONE में स्वागत है। UP police BPSC 3.0 DSSSB PRT TGT PGT के लिए GS की क्लास है। I hope आप सभी ने इससे पहले वाली वीडियो ज़रूर देखी होगी, नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप देख सकते हैं। आज के हमारी क्लास में हम POLITY के क्वेश्चंस कर रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 38 है आपका, अनुच्छेद डैश के प्रावधानों के तहत लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक को राष्ट्रपति द्वारा बुलाया जाता है। तो संयुक्त बैठक जो है आपकी किसके द्वारा, किस अनुच्छेद के द्वारा बैठाई जाती है? तो 108 अनुच्छेद के अंतर्गत बैठाई जाती है, ठीक है। और बुलाता कौन है संयुक्त बैठक? राष्ट्रपति बुलाता है और उसकी अध्यक्षता जो है लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। लोकसभा की बात आपकी 81 में की गई है, आर्टिकल आर्टिकल 81 में लोकसभा की बात और आर्टिकल 80 में जो है राज्यसभा की बात की गई है। नेक्स्ट, लोकसभा में मतदान करने के समय टाई की स्थिति में डैश के पास वोट डालने का अधिकार होता है। जब लोकसभा में चुनाव होते हैं लोकसभा के, तो जब टाई हो जाता है उस समय पर किसके पास अधिकार होता है वोट डालने का? तो वो है आपका स्पीकर। तब आपका लोकसभा जो अध्यक्ष होगा, स्पीकर होगा, वो जो है आपका वोट डालने का अधिकार रखता है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट, भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 14 अगस्त 1947 की मध्यरात्रि को नियति से वादा ट्रस्ट विद डेस्टिनी शीर्षक भाषण कहाँ दिया था? तो ये जो भाषण है इन्होंने संसद में दिया था। ऑप्शन आपका सी राइट है। नेक्स्ट, इनमें से कौन भारत का कार्यवाहक राष्ट्रपति नहीं था, ये पूछा जा रहा है। वीवी गिरी थे, हिदायतुल्ला थे, बी डी जत्ती भी थे, डॉक्टर जाकिर हुसैन जो ये कार्यवाहक राष्ट्रपति आपके नहीं थे, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पर बी राइट है। भारत में राष्ट्रपति अपना कार्यकाल पूरा होने के पहले अपना त्याग पत्र किसको सौंपता है? तो राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को देता है। ऑप्शन यहाँ पर बी राइट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुसूचित जनजाति के संरक्षण के लिए एक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र के रूप में घोषणा करने की शक्ति किसके पास होती है? तो ये होती है भारत के राष्ट्रपति के पास। किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित जनजाति क्षेत्र घोषित करना है तो ये शक्ति राष्ट्रपति के पास होती है, Option B. Forty four number question, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्यों को नामित किया जाता है? तो राज्यसभा में जो है आपके बारह सदस्यों को नामित किया जाता है। राज्यसभा की बात आर्टिकल अस्सी में दी हुई है। और राज्यसभा का जो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल जो है वो छः वर्ष होता है और राज्यसभा एक स्थायी सदन है अपर लेवल का, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट 45 नंबर क्वेश्चन, मृत्यु दंड के मामले में क्षमा देने का अधिकार किसे है? तो ये आपका राष्ट्रपति को है। राष्ट्रपति चाहे तो मृत्यु दंड को भी क्षमा कर सकता है। ऑप्शन आपका बी राइट है। नेक्स्ट, भारत के राष्ट्रपति द्वारा चरित्र को बदले बिना सजा की मात्रा को कम करना अनुच्छेद बहत्तर को डैश कहा जाता है। तो अनुच्छेद बहत्तर को कहा क्या जाएगा कि चरित्र को बदले बिना सजा की मात्रा को कम करना, सजा वही रहेगी बस उसकी मात्रा कम हो जाएगी, तो इसको कहा क्या जाता है, ठीक है, यह आपसे पूछा गया है। तो इसको कहा जाता है क्षमा दान। ऑप्शन आपका सी राइट है यहाँ पर। फोर्टी एट का, श्री रामनाथ कोविंद भारत के कौन से राष्ट्रपति थे? तो रामनाथ कोविंद आपके चौदहवें राष्ट्रपति थे। पहले राष्ट्रपति आपसे पूछा जाए भारत के तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, और पहली महिला राष्ट्रपति पूछी जाए तो श्रीमती प्रतिभा पाटिल जी थी। ऑप्शन यहाँ पर बी राइट है। रामनाथ कोविंद को वर्ष 2017 में भारत के डैश राष्ट्रपति के रूप में चुना गया था। वही क्वेश्चन घुमा के पूछा गया है, चौदहवें राष्ट्रपति। नेक्स्ट, भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो राष्ट्रपति का जो कार्यकाल है वो पाँच वर्ष का होता है। ऑप्शन यहाँ पर सी राइट है। भारत का निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति निर्विरोध निर्वाचित हुआ है? निर्व निर्विरोध निर्वाचित सदस्य जो हैं, राष्ट्रपति जो हैं वो नीलम संजीव रेड्डी हैं, ठीक है। Option B, option C right है।
इनका जो कार्यकाल था वो नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी सेवन से नाइनटीन एट्टी टू तक के बीच था, ठीक है। नेक्स्ट, किस भारतीय राष्ट्रपति ने आयरिश स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया और इसके लिए जेल भी गए? तो वो आयरिश स्वतंत्रता संग्रामी कौन थे, ये आपसे पूछा गया है। तो ये आपके वीवी गिरी थे। ऑप्शन ए राइट है। भारत के राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करते हैं? पहले बता चुके, उपराष्ट्रपति को देते हैं। आर्टिकल आपका कौन सा है? आर्टिकल है फिफ्टी सिक्स टू, ठीक है। नेक्स्ट, भारत का कौन राष्ट्रपति निर्विरोध निर्वाचित किया गया है? तो नीलम संजीव रेड्डी। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। उपराष्ट्रपति को अपना कार्यकाल समाप्त होने से पूर्व अपने पद से हटाने का अधिकार किसे होता है? कार्यकाल पूरा होने से पूर्व उसको अगर हटाना है तो वो अधिकार किसके पास है, यह आपसे पूछा गया है। तो वो है राज्यसभा के पास। ऑप्शन ए राइट है। 57, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है? तो उपराष्ट्रपति का चुनाव आर्टिकल 66 के तहत होता है। आर्टिकल 63 के तहत जो है भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा और चुनाव जो है आर्टिकल 66 में है। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो पहले उपराष्ट्रपति आपके डॉक्टर एस राधा कृष्णन थे। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। और पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। प्रत्येक दो वर्ष के बाद राज्यसभा के कितने सदस्य जो हैं सेवानिवृत्त हो जाते हैं? तो दो साल बाद जो है एक बटा तीन जो राज्यसभा के सदस्य हैं वो सेवानिवृत्त होते रहते हैं। ऑप्शन आपका सी राइट है। राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? तो राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष जो है उपराष्ट्रपति होते हैं। ऑप्शन आपका बी राइट है। राज्यसभा सदस्यों के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? तो इसके लिए तीस वर्ष होती है। राज्यसभा के लिए तीस और लोकसभा के लिए पच्चीस जो है आयु होती है, ठीक है। I hope आप सभी को ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो अच्छी लगी है तो सभी लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए चैनल को, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you.